एफिडेविट पे सेशंस कोर्ट में कह रहे हैं कि किस तरह का ये स्कैम था। इन्वेस्टिगेशन के दौरान करोड़ों रुपए मिले हैं, ढेर सारे ब्लैंक चेक मिले हैं उन बच्चों के पेरेंट्स की ओर से जिन्होंने नीट की एग्जाम दी है। Deputy superintendent of police on oath affidavit में कहते हैं कि साहब एक ऐसा स्कैम था कि महाराष्ट्र, ओडिशा और बिहार और स्टेट से, माने जब आप नीट की एग्जाम के लिए एप्लीकेशन डालते हो तो आपके पास एक ऑप्शन होता है कि आप कौन सा सेंटर पसंद करोगे, और अगर उस सेंटर में, एक सेंटर में 300 स्टूडेंट बैठ सकते हैं और एप्लीकेशन 500 की आ गई तो फिर कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ होता है कि कौन से स्टूडेंट वहां जाएंगे, पर आपको चॉइस मिलती है। तो ये एफिडेविट कहता है कि बिहार, ओडिशा, महाराष्ट्र और कई राज्यों से जिनके साथ इनको, इनका सेटिंग हो गया, उनसे एडवांस पैसे लिए, एडवांस में ब्लैंक चेक लिया और उनको कहा गया कि आप जब नीट का एप्लीकेशन लिखो उसमें लिखो कि हमें हमारा सेंटर जय जलाराम स्कूल गुजराती मीडियम ही चाहिए। माने में जहां एयरपोर्ट नहीं है सेंटर पे, वहां कोई ओडिशा से, कोई बिहार से, कोई महाराष्ट्र से एग्जाम देने जा रहा है। क्यों जा रहा है? क्योंकि एक सेटिंग हुई। इस एफिडेविट की बातें मैं कर रहा हूं, हाँ, मैं मेरा नहीं कह रहा हूं, डीवाईएसपी के एफिडेविट बोल रहा हूं। वहां से लोग आए, सेटिंग ये थी कि आपके बच्चे को 100% मार्क्स मिला के मेडिकल में एडमिशन मिले, तब हम ये ब्लैंक चेक में पैसे भरेंगे। और कौन सी मेडिकल कॉलेज में आप जाते हो उसके रेट थे, इसलिए ब्लैंक चेक, और 10-10 लाख रुपए एडवांस लिए गए थे। तो ये आप समझिए कि क्या मामला था कि जय जलाराम स्कूल में आप गए, आपके बच्चे को कह दिया कि अगर जो आपके पास पेपर आता है उसमें आपको जो आंसर आता है 100% श्योर हो उसको टिक करो, बाकी ब्लैंक छोड़ दो। अच्छा, नीट के बारे में एक और बात आपको बताता हूं कि जैसे हम सब बाकी एग्जाम देते हैं ऐसे नहीं है। नीट के अंदर ओएमआर होता है, ऑप्टिकल मार्क्स रिकग्नाइजेशन शीट, माने एक ऐसा पेपर होता है जिसके अंदर आपको ऑप्शन मिले चार, देश का कैपिटल कौन, कौन सा शहर है करके चार जगह दी होती है, तो आपको दिल्ली लिखना है तो उसके सामने एक स्क्वायर ब्लॉक होता है, उसमें आपको साई से उसको भर देना है। और ये ओएमआर सीट ऐसा होता है कि वो कंप्यूटर रिकग्नाइज करता है, फिर आपने एग्जाम दे दी, फिर कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा, कंप्यूटर में वो पेपर डालेंगे, वो कंप्यूटर आपको मार्क्स दे देगा। वो ओएमआर सीट में कहा गया कि आपको जो चीज 100% आती वो लिखो, बाकी खाली छोड़ो। फिर क्या होता है कि आपने एग्जाम दे दी तो एक बैग में सील होते पेपर्स और उसका कुरियर करना होता है। ये एफिडेविट के हिसाब से, मैं नहीं कह रहा हूं, डीवाईएसपी कह रहा है इन्वेस्टिगेशन के बाद, कि यहां पे जिनका सेटिंग हुआ था उनके नंबर का लिस्ट था, वो पुलिस ने रिकवर किया, उसके सामने ब्राउन एंड रेड सर्कल किए थे कि इतने स्टूडेंट्स के पैसे आ गए हैं। उस स्टूडेंट्स के नाम के सामने जो ओएमआर सीट का सीट नंबर था वो पेपर निकाले, जहां पे इन्होंने नहीं आते थे वो आंसर नहीं भरे थे, वहां ये गुनेगारों ने वहां पे राइट आंसर टिक कर दिए। फिर से बैग को सील किया और कुरियर करके भेज दिया। माने जो 100% माने जितने मार्क्स है उतने 100% मार्क्स क्यों मिले? क्योंकि स्टूडेंट को जितना आता था खुद लिखा 100%, बाकी जो ये और एक्यूज्ड कौन है मैं उसके बारे में आपको बताता हूं।
एक्यूज नंबर वन जो पहला गुनेगार है वो है तुषार रजनीकांत भट्ट। वो नीट परीक्षा के लिए, नीट की एग्जाम के लिए सेंटर सुप्रिंटेंडेंट है और वो जय जलाराम स्कूल जो है, जय जलाराम पे अभी आप बाद में सुनेंगे कि क्या उसका जय जयकार है, वो मैं बताऊंगा आपको। पर ये जो जय जलाराम स्कूल है उसके अंदर वो प्रोफेसर है और उसको नीट का डेप्यूटी सेंटर सुप्रिंटेंडेंट बनाया गया। वो गुनेगार नंबर एक है। उसके बाद है नंबर टू पुरुषोत्तम महावीर प्रसाद, वो है पूरे नीट की एग्जाम के लिए सिटी कोऑर्डिनेटर, माने एक ही सेंटर नहीं, जितने सेंटर्स उधर है उनका सिटी कोऑर्डिनेटर है। और वो कौन है? जय जलाराम का प्रिंसिपल है। जय जलाराम याद रखिएगा आप जरा, क्योंकि जय जलाराम की आगे बात आएगी। ये दो मेन एक्यूज्ड ये हुए। फिर तीन और लोग हैं। ये दोनों ने क्या काम किया कि कह दिया, कहलवा दिया कि स्टूडेंट को तुम्हें नहीं आता है वो ब्लैंक छोड़ो। ये दोनों की जिम्मेवारी थी कि पेपर्स बक्से में सील करें और तुरंत कुरियर करें। इन्होंने बक्से में पेपर डाले, फिर सील खोला, सही आंसर्स लिख दी, कर दिए टिक, पैक किया बक्सा और भेज दिया। ये इन्वेस्टिगेशन के बाद ये एफिडेविट में डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहते हैं। तीन और लोग पकड़े गए हैं, ये जेल के अंदर हैं ये दोनों लोग। तीन और पकड़े गए हैं, जिसमें एक है परशुराम बिंदनाथ, एक है विनोद आनंद, और इन दोनों के ऊपर एक है आरिफ वोरा। आरिफ वोरा, इनका काम क्या था कि जो सेटिंग वाले जो स्टूडेंट्स नीट दे रहे हैं उनके मां-बाप को मिलना है, उनसे एडवांस लेना है और ब्लैंक चेक लेना है। और एक लिस्ट बनी थी कि फला कॉलेज में आपको मिलेगा तो इतना, तो वो ब्लैंक चेक इसलिए कि आपको कहां एडमिशन मिलेगा उसके हिसाब से पैसे भरे जाएंगे। इन तीनों ने ये पैसे इकट्ठे किए। इनके वहां रेड हुई, पांचों के वहां करोड़ों रुपए मिले, ब्लैंक चेक मिले। अब मैं जो ये आरिफ वोरा जनाब है वो क्या है, वो बीजेपी के वाइस प्रेसिडेंट है मोर्चा के, माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के, और उनकी तस्वीरें कहां कहां है। फर्स्ट पार्ट, अ, दिखाइए जरा। ये जो अभी रोकिएगा इसको, ये, अ, सेफ्रन टोपी है जो, वो है गोधरा के एमएलए हैं, बीजेपी के लीडर हैं, और उनके साथ जो खड़े हैं वो अभी जो जेल में है और जो स्टूडेंट के पैसे लेके आ रहे थे, और बीजेपी के माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के वाइस प्रेसिडेंट भाजपा के, ये आपको जनाब दिख रहे हैं। सेकंड लो, रोको, आ, थोड़ा ऊपर ले सकते हो इसको। प्रधानमंत्री जी के साथ ये इनका प्रोफाइल है। ये अभी जेल में ये जनाब, खाता नहीं खाने देता नहीं के साथ, करोड़ों से कम खाता नहीं, सच बोलने वाले को चैन की रोटी खाने देता नहीं। नेक्स्ट, ये युवा नेता है बीजेपी का, वो पुष्पगुच्छ दे रहे हैं इनको। नेक्स्ट, ये एक्स मिनिस्टर है, बीजेपी के विधायक है, उनके साथ ये जो बीजेपी का कमल वाला जो खेस पहने हुए हैं वो अभी जेल में है, भाजपा के वाइस प्रेसिडेंट माइनॉरिटी डिपार्टमेंट, क्योंकि ये इसको अब ये पूरा लाइसेंस मिल गया है भ्रष्टाचार करने का, क्योंकि कमल वाला खेस पहना है। नेक्स्ट, ये बीजेपी के दफ्तर में इनका सम्मान किया जा रहा है, स्टेट दफ्तर में। रोक लो। इन लोगों ने मिलके पेपर जिन लोगों से लिए, पैसे लिए थे जिनको, उन सभी के पेपर्स निकाले और उसके अंदर टिक करके पूरा काम अपना करके 5 तारीख को ये हुआ था, काम सारा हो गया।
बक्सा चला भी गया। तीन दिन बाद कुछ लोगों ने जाके कलेक्टर को कुछ प्रूफ दिए कि साहब ये नीट में धांधली हो रही है और आप क्या कर रहे हो। तब जाके कलेक्टर ने डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर और एक टीम को भेजा। उसके में आया कि हाँ ये सही है कि ऐसा हुआ है, ऐसा लग रहा है। तो एक एफआईआर आठ तारीख को हुई, एट मई को, और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन हुआ और इन्वेस्टिगेशन में के बाद ये affidavit deputy superintendent of police ने जो लगाई उसमें साफ लिखा है कि इस इस तरह से ये हुआ और दो सेंटर में हुआ, सिर्फ एक जगह पे नहीं, दोनों जय जलाराम एजुकेशन के अंदर ही हुआ। उनकी बहुत सारी छोटी-छोटी ब्रांचें हैं। मैंने आपको कहा था कि जय जलाराम को जरा याद रखना। जय जलाराम स्कूल परवड़ी, गोधरा और पडाल थर्मल, इसके दोनों सेंटर पे से इसी तरह के विद्यार्थियों के धांधली के काम हुए। अब ये जो जय जलाराम है उसको सेंटर दिया गया। आप सारी जो कानूनी प्रक्रिया गाइडलाइंस है कि सेंटर किसको मिलता है, वो सारे गाइडलाइंस को ताक पे लगाते हुए मोदी जी की सरकार ने जो एनटीए जो सेंटर देती है संस्था, जिसमें मोदी जी के चहेते लोग बैठे हैं, उन्होंने जय जलाराम एजुकेशन को एक सेंटर दिया, नहीं देना चाहिए थी उनको दिए, एक नहीं एक से ज्यादा दिए। और ये जो जय जलाराम है, मेरे हाथ में एक कागज है, एक ऐसी एजुकेशन चलाने वाली फर्जी फ्रॉड लोग हैं यहां पे कि इनको Government ने ग्यारह स्टैंडर्ड के लिए क्लास की एक क्लास की मंजूरी दी थी जिसमें ज्यादा से ज्यादा छियासठ स्टूडेंट रह सकते हैं। वहां उन्होंने साढ़े चार सौ को दाखला दिया। फीस के गुजरात में कानून स्टैंडर्ड है उससे ज्यादा ले लिए। हाईकोर्ट में पिटीशन हुई इनके खिलाफ और पैंतीस लाख अट्ठाईस हजार का इसे दंड हुआ, पेनल्टी हुई। और ये कागज है जय जलाराम का, उसने लिख के दिया कि हां मेरी गलती थी और पैंतीस लाख अट्ठाईस हजार का दंड यानी पेनल्टी मैं भर रहा हूं। ये कागज वो है।
कोई भी प्रूडेंट मैन जहां देश के लोगों की जिंदगी के साथ डॉक्टर्स का नाता होने वाला हो, ऐसे डॉक्टर्स के सिलेक्शन में नीट जैसी एग्जाम के लिए एक ऐसे आदमी को आप सेंटर देंगे क्या कि जो फ्रॉड करता है, जो प्राइवेट है, जिसे कोई लेना देना नहीं, पर यह क्यों मिला, इसको सेंटर क्यों मिला? पार्ट टू दिखाए फोटोग्राफ्स के, आप देखिएगा जरा इसको, रुकिएगा इसको। ये इसकी एक स्कूल है जिसको इनॉग्रेशन करने के लिए मोदी जी की एक जमाने में खास मंत्री इस बार चुनाव जो हार गई, स्मृति ईरानी जी, ये गई है। इसको ऊपर थोड़ा कर सकते हो भाई? कैन पिक्चर थोड़ा ऊपर आ सकता है? नहीं, फर्स्ट हाँ, ये है। दूसरे उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल, इसके नीचे है एजुकेशन मिनिस्टर भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा और जय जलाराम का मेन आदमी है जो ट्रस्ट का अध्यक्ष है, चेयरमैन ऑफ द ट्रस्ट, उसका फोटो नीचे है। ये जय जलाराम है। आगे बढ़ो। ये चेक की आदान प्रदान हो रहा है मोदी जी के साथ। ये जो यहां है, ये माशे, ये ट्रस्ट के मेन पर्सन है, चेयरमैन है ये। और ये मोदी जी है, जरूरत से ज्यादा जो हंसता हुआ चेहरा इधर है। आगे बढ़ो। ये स्मृति जी के पास ये जय जलाराम के चेयरमैन बैठे हुए हैं बगल में, जिसका नाम है दीक्षित पटेल। ये यहां जो स्मृति जी के लेफ्ट हैंड पे हैं। आगे बढ़ो। ये स्मृति जी को स्मृति चिन्ह मिल रहा है। आगे बढ़ो।
ये दूसरे भाजपा के मंत्री हैं, ये स्कूल के चेयरमैन, अ, अ, जय जलाराम के चेयरमैन, इनको तस्वीर दे रहे हैं बुला के। आगे बढ़ो। ये भी डिंडोर है, ये भी, अ, बीजेपी के बड़े नेता और, अ, भाजपा सरकार के मंत्री हैं। और ये जय जलाराम के चेयरमैन, इनको भी, अ, फोटो गिफ्ट कर रहे हैं। आगे बढ़ो। ये है एजुकेशन मिनिस्टर थे उस वक्त पे भाजपा के, अ, भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा एजुकेशन मिनिस्टर हैं। ये जय जलाराम के चेयरमैन है जो इनके साथ सूट बूट में सज हैं वो। आगे बढ़ो। ये गुजरात के मुख्यमंत्री है भाजपा के विजय रूपानी जी, और ये जय जलाराम के चेयरमैन हैं। आगे बढ़ो, शायद लास्ट होगा। हाँ, ये विजय रूपानी जी चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त पे, भाजपा के नेता। उधर राइट साइड में आप देख सकते हो कि जय जलाराम के चेयरमैन हैं, उसके पास में बगल में खड़े हैं वो एजुकेशन मिनिस्टर हैं। आगे शायद लास्ट होगा, ठीक है। तो इस जय जलाराम को सेंटर क्यों मिला ये आपको पता चल गया होगा। आप थोड़ा सा गूगल गुरु में जाएंगे तो भाजपा को डोनेशन देने वाले लोगों में आपको जय जलाराम एजुकेशन ट्रस्ट भाजपा को डोनेशन देने वाले लोगों में उस लिस्ट में मिल जाएगा। मैंने ढूंढ निकाला है, पर जहां जाओ पन्ने पन्ने पे जय जलाराम मिलता है, पैसे देते हैं भाजपा को। ये चाल चलन और चरित्र भारतीय जनता पार्टी का मैंने आपके सामने रखा है। मेरे कुछ सवाल है, पूरी तरह से जानकारी थी। 5 मई को एग्जाम हुई, 8 मई को कलेक्टर के पास पूरी डिटेल्स आई, कुछ सीसीटीवी फुटेज और दिक्कत, चीजें भी मिली। सीसीटीवी फुटेज में मिला कि ये जो accused number and 1 and 2 जय जलाराम वाले हैं, जिनको बैग में सील करके कुरियर करना था, वो एक रेस्टोरेंट पे रुकते हैं। That is also part of this affidavit.
और वहां सीसीटीवी फुटेज में से प्रूफ मिले, बक्सा खोला, नंबर वाले सीट्स निकाले, ओएमआर सीट्स, जहां ब्लैंक स्टूडेंट ने छोड़ा था वहां राइट राइट सही जवाब लिख दिया, बक्सा सील किया और कुरियर किया। ये जानते हुए भी सुप्रीम कोर्ट के सामने सरकार ने झूठ कहा कि नीट में कोई धांधली नहीं हुई है, तो it's a contempt of court, it's a serious contempt of court. Honourable Supreme Court भी इसका जरूर संज्ञान लेगी, मैं मानता हूं। पर मेरा पहला सवाल यह है कि झूठ सरकार सुप्रीम कोर्ट के सामने क्यों बोली? This is my first question. मेरा दूसरा सवाल है कि जहां पे भाजपा की ही सरकार है, ऐसे गुजरात में जब deputy superintendent of police on oath sessions court के सामने कहते हैं कि इस तरह से इस मॉडेस्ट ऑपरेटिव के साथ इन इन अक्यूज्ड ने ऐसा धांधली की है, करोड़ों रुपए और ब्लैंक चेक भी मिले हैं, वो लिखा है इसमें, किस तरह से स्टूडेंट के ओएमआर सीट भरे गए वो भी लिखा है। ये जानने के बावजूद भाजपा सरकार के मंत्री एजुकेशन के देश को कहते हैं कि नीट में कोई धांधली नहीं है, जबकि फिफ्थ मई को एग्जाम, एट्थ मई को कलेक्टर के पास रिपोर्ट के बाद एफआईआर दर्ज हो गई थी ऑन एट्थ मई। तो इतना झूठ क्यों? मेरा तीसरा सवाल है कि मोदी जी और उनका ट्विटर नीट मसले पे क्यों चुप रहे? चौथा सवाल है, सारी नीट की गाइडलाइन को ताक पे रखते हुए एक ऐसी जय जलाराम संस्था कि जो धांधली करती है, गलत करती है और उसको हाईकोर्ट के उसके में इसके खिलाफ पिटिशंस होती है और इसके वो लाखों रुपया दंड भरना पड़ा, ऐसी संस्था को नीट जैसी सेंसिटिव एग्जाम का सेंटर जय जलाराम को क्यों दिया? मेरा अगला सवाल है कि अभी जो गुजरात में जांच हो रही है उसमें सिर्फ छोटी-छोटी मछलियों को पकड़ रहे हैं, बड़े मगरमच्छ को क्यों छोड़ा जा रहा है? क्योंकि नीट का सेंटर लाने वाले जय जलाराम, उसका चेयरमैन मोदी जी के साथ खड़े हैं, Main accused number one and two, वो दोनों जय जलाराम के एक प्रिंसिपल और दूसरे प्रोफेसर हैं। मेरी संस्था में, मेरे सेंटर में मेरे कर्मचारी ऐसी धांधली करें, क्या मेरी जानकारी के बिना यह संभव है? जब ये चेयरमैन इतना पावरफुल है कि प्रधानमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी की खास एक वक्त में रही मंत्री जी स्मृति ईरानी जी के करीबी रहते हैं, तो क्या इसीलिए आप इसको नहीं टच कर रहे हो? उस जय जलाराम ट्रस्ट के, एजुकेशन ट्रस्ट के चेयरमैन, जो फैमिली ट्रस्ट है, कोई ट्रस्ट नाम बनी है, ये ट्रस्टवर्दी है ही नहीं, उस चेयरमैन को अभी तक क्यों गिरफ्तार नहीं किया है? मेरा एक और सवाल है कि इसी मुझे मिली है इंफॉर्मेशन कि जय जलाराम एजुकेशन को गुजरात में गुजसैट जैसी और दूसरी सेंसिटिव एग्जाम्स उसका भी सेंटर दिया गया था, तो सरकार जवाब दे कि इसको और कितने सेंटर दिए गए थे। इसमें एक एक्यूज ने अपनी बेल एप्लीकेशन में लिखा है कि दूसरे जो एक्यूज्ड है, माने जिस, जिस जिन्होंने पैसे इकट्ठे किए थे उनमें से एक ने अपनी बेल एप्लीकेशन में लिखा है कि नंबर वन एंड टू, माने जो जय जलाराम के लोग हैं वो तो सिर्फ यही नहीं, यूपीएससी के हो, गुजसैट के हो, कैट के हो, सभी पेपर्स को पैसे लेके सेट करते थे। हम तो इनकी चाल में एक छोटे मोहरे हैं, तो हमें बेल दे दो। तो इनकी भी जांच होनी चाहिए। और मेरा आखिरी सवाल है कि नेट पे कुछ चीजें तो मिली है मुझे, भाजपा डिक्लेयर करे कि जय जलाराम एजुकेशन से भाजपा के धन संग्रह में, उनके फंड में कितने पैसे जय जलाराम ने दिए हैं, ऑफिशियल और अनऑफिशियल, वो देश की जनता को बताएं। ये मेरे कुछ सवाल हैं। आ, सरकार पार्लियामेंट में राहुल गांधी जी को, राज्यसभा में हम लोगों को, किसी को, लोकसभा हो या राज्यसभा, नीट पे चर्चा इसीलिए नहीं देना चाहती है क्योंकि ये सरासर सरकार में बैठे लोग और उनके चट्टे बट्टों ने लाखों विद्यार्थियों का भविष्य बर्बाद किया है। और इतना सबूत, और ये भी डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहते हैं कि इस तरह से ये नीट की एग्जाम में धांधली हुई है, तो मैं नहीं मानता हूं कि अब कोई भी द्वार ऐसा बचा है कि जहां से सरकार अपनी चमड़ी को बचा सकती है। आपके कोई सवाल हो तो उनका स्वागत रहेगा। या
क्वेश्चन रही है अभी गुजरात में नीट इशू पे, इस पे क्या कहेंगे आप?
चार जेलें सात सेंटर्स पे।
मेरा सीधा यही कहना है कि विश्वास तब बैठेगा जब आप जय जलाराम के एजुकेशन के चेयरमैन जो बन के बैठे हैं, जिनका इतिहास मैंने कहा, किया क्या आपने अंदर? क्या ये कोई छोटी छोटी मछलियाँ ये कर सकती है क्या? आपने उनको सीबीआई को वहाँ जाने से पहले यहाँ इसको सेंटर किसने दिलवाया? जाँच करे, अंदर करे उसको। एक ऐसी संस्था जो धांधली करती है उसको हाईकोर्ट से डंडा पड़ता है, उसको पेनल्टी भरनी पड़ती है लाखों रुपया की। ऐसी संस्था को सेंटर किसने दिया? पहली जाँच वहाँ होनी चाहिए, पहली जाँच वहाँ होनी चाहिए। दूसरा, प्रधानमंत्री जी को चुप नहीं रहना चाहिए। प्रधानमंत्री जी तो मैं कितनी सांस लेता हूँ उसके लिए भी आईबी लगाते हैं, तो ऐसे फोटो निकालने से पहले क्या ये नहीं पता था कि 2016 में इस आदमी को इतने लाखों रुपए का दंड दिया गया था क्योंकि ये धांधली करता था, तो उसके साथ ऐसे लोगों से क्यों करते हो? आप माइनॉरिटी डिपार्टमेंट का वाइस चेयरमैन ऐसा बनाते हो कि जो आपका एजेंट बन के बच्चों से पैसे लेता है, तो सीबीआई को यह भी सोचना चाहिए। पर ये सिर्फ अगर यहाँ बैठे चोरों के ट्यून पे डांस करके कोई भी एजेंसी छोटी-मोटी मछलियों को पकड़ लेगी तो उससे संतोष नहीं माना जा सकता।
सर, अगर इस एफिडेविट में जो भी बातें कही गई हैं उसको पूरी तरह से मान भी लिया जाए, हालाँकि ये पुलिस की एफिडेविट है तो जाहिर है कि ये ट्रायल के स्टेज पे आएगा, लेकिन अगर मान भी लेते हैं तो भी जो केस है वो यही बनता है कि एक गुजरात के सेंटर में कुछ गड़बड़ी हुई है। जो चार्ज है Congress पार्टी का कि राष्ट्रीय स्तर पर ये गड़बड़ हुआ है, क्वेश्चन पेपर जो है वो उपलब्ध कराए गए थे, वो तो नहीं आ रहा है। ये गड़बड़ी तो मानने के लिए तैयार है सरकार कि गड़बड़ी एक लोकलाइज सेंटर पर हुआ है बिहार में।
एक नहीं, नहीं, एक सेंटर नहीं है, जय जलाराम का एक सेंटर नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये एक सेंटर नहीं है, जय जलाराम की बहुत सारी ब्रांचेस है और ये एक सेंटर नहीं है।
हाँ, मान लीजिए
इसका मैंने आपको दो सेंटर का जहाँ इन्वेस्टि अलग-अलग इन्वेस्टिगेशन भी हो रहे हैं, जो एफिडेविट मेरे हाथ में लगी वो भी एक सेंटर की नहीं है, एक से ज्यादा है। दूसरी, आपको पता होगा कि कुछ बच्चों का अपना पुलिस के सामने बयान आया है, ये एक मॉडेस्ट ऑपरेटिव थी। दूसरी जगह पे ऐसा हुआ कि बुला के उसको रटाया गया कि तुम इतने सवाल और ये जवाब है, इसको मुंह जबानी कर लो, उसके पैसे दिए और मुंह जबानी करके आपको एग्जाम देना है। वो बिहार के जो लोग पकड़े गए हैं बिहार में, तो माने एक ये मॉडेस्ट ऑपरेटिव थी, दूसरी जगह दूसरी, आ, पुलिस की भाषा में एमओ कहते हैं, वो और थी, तीसरी जगह पे तीसरी है पूरे देश में। और ये मैं समझ सकता हूं कि अगर नीट क्लीन सब कुछ ठीक था, सब चंगासी है और सेंटर में कोई एक आदमी दो आदमी गड़बड़ करता है, मान लेते हैं, पर आप एक ऐसी संस्था को काम सेंटर दे रहे हो जो आपकी गाइडलाइन के मुताबिक उसको नहीं मिल सकता है। जब नीट जैसी सेंसिटिव एग्जाम में क्या आपको पता नहीं था कि इसका आप सेंटर देते वक्त उसको आप नहीं पूछते हो, आप जांच नहीं करते हो कि सेंटर का पास्ट हिस्ट्री क्या है? अरे हम कोई रिश्ता भी जोड़ते तो उसका खानदान देखते हैं। जहां इस देश के लोगों की जान के साथ जिनको काम करना है, इसे डॉक्टर्स बनाने हैं, देश के नागरिकों के जान के साथ खिलवाड़ हो जाएगी अगर इस तरह से एडमिशन में ही एमबीबीएस के ऐसा होगा तो देश के लोगों के जान की सुरक्षा का क्या होगा। इसलिए हम कहते हैं कि ये कोई छूट-मूट की बात नहीं है, ये national level well planned BJP को फंड देने वाले लोगों का देश के साथ एक धोखाधड़ी है।
शक्ति जी, जिस तरह से अभी आपने जिक्र किया कि तमाम बच्चे ऐसे थे जिन्होंने अपने लिए चॉइस जब मांगा सेंटर का, वो घर से काफी दूर थे। ऐसे ही लातूर के प्रोफेसर दिलीप देशमुख, उन्होंने जो एनटीए को मेल किया था, पत्र लिखा था कि कई ऐसे बच्चे हैं जो 800 से 1000 किलोमीटर दूर जा रहे हैं, कहीं न कहीं परीक्षा केंद्र में कंप्रोमाइज हो सकता है, कृपया एनटीए की जांच करें। उनके पहले से इंफॉर्मेशन के बावजूद एनटीए ने कोई कार्रवाई अब तक इस पत्र पे नहीं की थी।
देखिए, ये साफ दिखाता है कि अगर एनटीए का काम था कि इसमें धांधली ना हो, सीबीआई को सबसे पहले तो इन लोगों को अरेस्ट करना चाहिए, नीचे जाने का, और इसकी रिमांड लेंगे तो नीचे तक पता चलेगा क्यों नहीं वहां जा रहे हो आप। आपकी बात बिल्कुल सही है। अगर एक थोड़ी सी सोच वाला भी देखेगा कि एक उड़ीसा का रहने वाला बच्चा, एक बिहार का, एक महाराष्ट्र का, अगर गोधरा के एक छोटे जगह पे सेंटर की चयन कर रहा है, वो अपनी एप्लीकेशन में लिखता है, और एप्लीकेशन फरवरी में दी गई थी, आप समझ लीजिए, एग्जाम फिफ्थ मई को थी, एप्लीकेशन फरवरी में किए गए थे, उस वक्त ऑप्शन दिया था कि आपका चॉइस ऑफ सेंटर, तो अगर बच्चे वो सेंटर मांगते हैं तो एक काम एनटीए का था कि पहले ही जय जलाराम का सेंटर कैंसिल कर दो, क्योंकि वहाँ लोग क्यों जा रहे हैं, जहाँ ना हवाई अड्डा है, हजारों किलोमीटर दूर क्यों कोई जा रहा है। इतना ही नहीं, शो मोटो देखना तो छोड़ो, उसके सामने लोगों के लेटर्स भी गए, ईमेल्स भी गए, मुझे बताया गया कि भैया इसकी जाँच करो। तो इसका मतलब यह है कि पूरी जो दिक्कत है वो सेंटर तो एक छोटी मछली है, यहाँ सेंट्रल में दिक्कत है, इसीलिए ये हुआ है। आ, कोई सवाल है तो आप पूछ लेना, वन टू वन नहीं होगा तो अगर कोई सवाल है तो यही हो जाएगा।
उत्तर प्रदेश सरकार का एक आदेश आया है कि एक तारीख से जब स्कूल खुलेंगे तो बच्चों का स्वागत करना है तिलक लगाकर। योगी सरकार का ये फैसला है, किस तरह से देखते हैं इस फैसले को?
देखिए, मैंने वो एग्जैक्टली देखा नहीं है कि क्या है। आ, एक पोलराइजेशन करो, ये करो, वो करो, पर देश की जनता समझदार है। भारतीय जनता पार्टी को अयोध्या में भी जवाब दे दिया, यूपी में जी भी जवाब दे दिया और देश में भी दे दिया है। तो अब इस तरह के हथकंडों से भाजपा को फायदा होगा ये मान रहे तो ऐसा कुछ होगा नहीं। तिलक अपनी मर्जी से लगाते हैं, मैं लगाता हूं, तिलक करते हैं, हमारे संस्कार है, पर वो माँ बाप तिलक करके भेजेंगे। इसमें सरकार को आ, वोट बैंक हर जगह देखने की कोशिश में लताड़ लगी है। शंकराचार्य जी की बात नहीं मानने के बाद जो हालात हुए, उस मंदिर में से पानी गिर रहा है कंस्ट्रक्शन से, मैं मानता हूँ ये शंकराचार्य जी ने उसी वक्त कहा था कि गलत तरीके से गलत काम करोगे तो तुम तो भुगतोगे, पर देश और जनता भी भुगतेगी। मैं मानता हूँ कि ये भाजपा के पाप की वजह से सारी चीजें हो रही है। Yes, thank you, thank you very much. इसमें कोई गलत नहीं है, ये हमारे संविधान में भी लिखा है कि न्याय सबको मिलना चाहिए और सिर्फ न्याय हो ही नहीं, पूरी तरह से महसूस हो उस तरह से होना चाहिए। तो वो सही बात है, उसमें कुछ गलत नहीं है।
सर, सर, जेडीयू ने विशेष राज्य के दर्ज की मांग का प्रस्ताव लाया है। सर, आज उनकी रेजोल्यूशन मीटिंग हुई थी जहाँ पे उन्होंने रेजोल्यूशन पास किया है कि विशेष राज्य का दर्ज मिलना चाहिए।
देखिए, मोदी जी ने पहले जब गए 2014 में, तब वो कह के आए थे कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देंगे। 10 साल तो बीत गए। 10 साल के दौरान हालांकि ना तो एनडीए की सरकार थी, ना बीजेपी की सरकार थी, सिर्फ मोदी सरकार थी। अब जो है वो डबल एनडीए हुआ है, नीतीश नायडू डिपेंडेंट अलायंस, तो अब जरूर कुछ ना कुछ होगा। Thank you.
Gohil साहब, सवाल है, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों को पत्र लिखा है और ये कहा है कि जिस तरह से तमिलनाडु ने नीट के मुद्दे पर रेजोल्यूशन पास किया है, उसको खत्म किया जाए, उसी तरह से बाकी राज्यों को भी ये रेजोल्यूशन पास करना चाहिए।
अगर ऐसी धांधली होती है, सामने दिख।